बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे Chicken Tacos Recipe और इसको हम बिल्कुल इजी तरीके से बनाएंगे और ये खाने में बहुत मज़ेदार बनेंगे। हमेशा की तरह आज भी आपसे यही कहूँगी, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आने वाली वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके लिए हम पहले डो तैयार कर लेंगे। मिक्सिंग बोल में दो कप हम मैदा डालेंगे, वन टीस्पून नमक डालेंगे, वन टीस्पून ईस्ट डालेंगे। ये डालने के बाद एक बार हम इसको मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसको गूंद लेंगे बिल्कुल नरम सा होने तक। अब इसके लिए चिकन तैयार कर लेंगे। चिकन में वन टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे, दो टेबलस्पून सोया सॉस डालेंगे, वन टीस्पून विनेगर डालेंगे, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून नमक डालेंगे, दो टेबलस्पून टिक्का मसाला डाल देंगे। सभी मसाले डालने के बाद इसको एक बार मिक्स कर लेते हैं। मसाले लगाने के बाद चिकन को हम रख देंगे थोड़ी देर तक के लिए, ताकि जो मसालों का टेस्ट है वो चिकन में अच्छे से आ जाए। अब हम चिकन को फ्राई कर लेंगे। ऑयल गरम करने के बाद ये चिकन के पीसेस इसमें डाल देंगे और चिकन को हम स्लो फ्लेम पर गलने तक फ्राई कर लेंगे। चिकन को हमने फ्राई कर लिया। आटा जो हमने गूंद के रखा था ये काफ़ी नरम हो गया। इसकी हमने रोटियां नहीं, छोटी-छोटी टिक्कियां बनानी है और इसी तरह हम इसको बेल लेंगे। बेलने के बाद हम तवे पे डालेंगे। ये हमारे छोटे-छोटे से जो डो हैं ये तवे पे आराम से तीन से चार आ सकते हैं। एक साइड से हम पकने के बाद इनको पलट लेंगे। दोनों साइड से तवे के ऊपर अच्छे से सेक लेंगे। और हमारे ये फूले फूले से डो बनकर तैयार है Chicken Tacos के लिए। इनको हम उतार लेंगे। Chicken Tacos के लिए हमारा सब सामान रेडी है। अब एक हम डो लेंगे, इसके ऊपर हम ग्रीन चटनी लगाएंगे। थोड़ी सी हम बारीक कटी हुई पत्ता गोभी डालेंगे। ऊपर से हम बारीक कटे हुए टमाटर डाल देंगे।
और उसके बाद फ्राई किया हुआ चिकन रखेंगे। थोड़ी सी ऊपर से हरी चटनी डाल देंगे। और ये हमारे मज़ेदार से Chicken Tacos बनकर तैयार है। ये थी आज की हमारी रेसिपी। इसके साथ ही इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़। अगर आपने मेरी वीडियो यहाँ तक देखी है तो इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।